Hello everyone, Shivshakti channel में आप सबका स्वागत है। आज जो मैं वीडियो बनाऊंगी वो डिवाइन मैस्कुलाइन की करंट एनर्जी के ऊपर बनाऊंगी। देखिए, आप सब जानते हैं इस टाइम सिक्स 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 पोर्टल चल रहा है, जिसका इफ़ेक्ट डिवाइन फेमिनाइन पे बहुत ज़्यादा पड़ रहा है, और सैटर्न रेट्रोग्रेड है जिसका इफ़ेक्ट डिवाइन मैस्कुलाइन पर बहुत ज़्यादा पड़ रहा है। क्योंकि देखिए, सैटर्न जो है हमारे कर्मा को रिप्रेजेंट करता है, कार्मिक रिलेशनशिप को रिप्रेजेंट कर, करता है। आपने जैसे भी कर्म किए हैं अपनी पास्ट लाइफ में या इसी लाइफ में, आपने पास्ट में अगर अच्छा किया है तो आपके साथ अच्छा होगा, अगर आपने बुरा किया है तो बुरा होगा, राइट। अगर आपने पास्ट में किसी के साथ कुछ गलत किया है तो वो पर्सन इस टाइम आकर अपना आ, पास्ट कर्मा रिलीज़ करेगा ही करेगा, ठीक है। तो जो सैटर्न रेट्रोग्रेड है इस टाइम डिवाइन मैस्कुलाइन की करंट एनर्जी बहुत ही ज़्यादा हैवी फुल है, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा हैवी एनर्जी है। और डिवाइन मैस्कुलाइन इस टाइम अपने कर्मा को बहुत ही ज़्यादा फेस कर रहे हैं, कार्मिक पार्टनर को फेस कर रहे हैं। ऊपर से जो उनके कार्मिक रिलेशनशिप हैं, उनकी वाइफ ही नहीं, उनकी गर्लफ्रेंड नहीं, उसके अलावा भी अगर उनके किसी से कार्मिक रिलेशनशिप हैं वो भी इस टाइम में एंटर हो रहे हैं डिवाइन मैस्कुलाइन की लाइफ में, राइट। और जिस तरीके से मुझे ड्रीमिंग हुई है, जो ड्रीम में मैंने देखा है, आपको पहले भी बताया था कि एक छोटा सा बच्चा है जिसको फांसी दी जा रही है और जो जांच की जो टीम है उस बच्चे को फांसी दे रही है और बच्चे को जो फांसी मिल रही है, बच्चा बहुत ऊपर जा रहा है, ठीक है। एक फांसी दी जाती है, आप लोगों ने देखा होगा टीवी में या कहीं भी कि जिस तरीके से फांसी दी जाती है उस तरीके से फांसी नहीं दी जा रही थी जो मैं ड्रीम देख रही थी। जिस बच्चे को फांसी दी दी जा रही थी वो भी बॉय था। वो जैसे जैसे उसको फांसी मिल रही थी वो आसमान की ओर बढ़ता जा रहा था, बिल्कुल ऊपर जा रहा था, ठीक है। और मैं उस बच्चे को रोकना चाह रही थी, बचाना चाह रही थी, पर मैं उसको बचा नहीं पाई, ठीक है। और पूरी टीम वहीं पर खड़ी हुई थी और मैं बहुत ज़्यादा डर रही थी। फिर उसके बाद एक और ड्रीम आया जिसमें एक डिवाइन मैस्कुलाइन को हथकड़ी लगाई जा रही थी। मतलब दोनों ही ड्रीम ऐसे थे जहाँ पर डिवाइन मैस्कुलाइन कुछ गलत कर रहे हैं या उनको कुछ गलत भी नहीं कर रहे हैं तो उनको बेवजह पनिशमेंट मिल रही है इस लाइफ में। तो ये कहीं ना कहीं उनके पास्ट लाइफ का कर्मा है जो इस टाइम बर्डन बनकर उनको आ, बहुत ही ज़्यादा परेशान कर रहा है और वो सरफेस पर आ रहा है, ठीक है। मैं दोनों केस में डिवाइन मैस्कुलाइन को नहीं बचा पाई और मैं और मैं अंदर से मुझे इंट्यूशन आ रहा है कि ये जो हो रहा है बहुत अच्छे के लिए हो रहा है, क्योंकि डिवाइन मैस्कुलाइन के इस टाइम जो कार्मिक साइकिल है वो सरफेस हो रही है, कार्मिक रिलेशनशिप बहुत ही ज़्यादा सरफेस हो रहे हैं और अपने आप को डिवाइन मैस्कुलाइन बहुत ही ज़्यादा बचाने की कोशिश कर रहे हैं, कार्मिक रिलेशनशिप से निकलने की कोशिश कर रहे हैं, पर जब तक उनका कर्मा पूरी तरीके से रिसॉल्व नहीं होगा वो उसी रिलेशनशिप में फंसे रहेंगे, या जो कार्मिक पार्टनर है जब तक वो अपना पूरी तरीके से कर्मा क्लियर नहीं कर लेगा वो उनको बार-बार परेशान करेगा ही करेगा। ठीक है, तो जिस तरीके से मैंने आपको ड्रीम के बारे में बताया कि एक में डिवाइन मैस्कुलाइन को फांसी हो रही है और एक में डिवाइन मैस्कुलाइन को हथकड़ी लगाई जा रही है, मतलब डेथ एंड रीबर्थ। ठीक है, एक नई शुरुआत की ओर डिवाइन मैस्कुलाइन जाने वाले हैं। ठीक है, उनकी लाइफ में एक नई शुरुआत होने वाली है, बट उस नई शुरुआत से पहले उनको एक बड़े ट्रिगर से गुजरना पड़ेगा जो कि डिवाइन दे रहे हैं उनको। ठीक है, उनको ये ट्रिगर उनके कार्मिक पार्टनर से मिल सकता है, उनको अपनी डिवाइन फेमिनाइन से ये ट्रिगर मिल सकता है, उनको अपनी फैमिली से ये ट्रिगर मिल सकता है, क्योंकि जब तक ट्रिगर नहीं मिलेगा उनके जो वुंड्स हैं, ब्लॉकेज हैं, वो सरफेस नहीं होंगे। ठीक है, तो इस टाइम डिवाइन मैस्कुलाइन फियर की एनर्जी में भी हैं, उनको फियर हो सकता है अपनी डिवाइन फेमिनाइन को खोने का, उनको फियर हो सकता है आ, किसी गलत चीज़ में फंसने का। तो इस टाइम डिवाइन मैस्कुलाइन बहुत ही ज़्यादा इम्बैलेंस हैं, बहुत ही ज़्यादा फियर की एनर्जी में हैं, बहुत ही ज़्यादा एक फेक, अगर आप देख रहे हैं कि वो बहुत ज़्यादा खुश नज़र आ रहे हैं तो वो खुश नहीं हैं, वो उनका डर है। ठीक है, क्योंकि डिवाइन अपना उन पर वर्क कर रहे हैं पूरी तरीके से और ये सैटर्न रेट्रोग्रेड हुआ है, तो यहाँ पर आप कार्मिक अपने कर्मा से आप बच नहीं सकते। तो ऐसा ही डिवाइन मैस्कुलाइन के साथ भी हो रहा है, वो अपने कर्मा से भाग नहीं सकते। ठीक है, अपने जो भी बैड रिलेशनशिप उनके पास्ट में रहे हैं या गुड रिलेशनशिप रहे हैं तो तो बहुत अच्छी बात है, अगर बैड रिलेशनशिप रहे हैं तो उनको इसका इफ़ेक्ट इस सैटर्न के रेट्रोग्रेड में देखने को मिलेगा ही मिलेगा। ठीक है, सेकंड जो मुझे चैनलिंग हुई है वो वीडियो मैंने इस वीडियो के आगे आ, लगा रखी है, आप लोग देखिएगा। वो वीडियो में डिवाइन मैस्कुलाइन डिवाइन फेमिनाइन को मिरर कर रहे हैं। ठीक है, आप लोगों की मिररिंग चल रही है। ठीक है, आपको अगर वन ज़ीरो ज़ीरो वन दिख रहा है या फोर वन वन फोर दिख रहा है या टू वन वन टू दिख रहा है या थ्री वन वन थ्री दिख रहा है, मतलब मिररिंग वाले नंबर दिख रहे हैं, तो ये डिवाइन की तरफ से साइन है कि आपके जो काउंटर पार्ट हैं वो आपको मिरर कर रहे हैं, आप दोनों में मिररिंग चल रही है। अगर इस time divine feminine low vibration में है तो आपके काउंटर पार्ट भी इस टाइम लो वाइब्रेशन में है, क्योंकि डिवाइन मैस्कुलाइन की तरफ से मुझे बहुत ही ज़्यादा लो एनर्जी फील हो रही है, बहुत ही ज़्यादा लो वाइब्रेशन में नज़र आ रहे हैं। ऐसा इसलिए भी हो सकता है आ, क्योंकि डिवाइन फेमिनाइन इस टाइम लो में जा रही हैं, लो वाइब्रेशन में है, क्योंकि डिवाइन फेमिनाइन की भी निगेटिविटी रिलीज़ हो रही है और वुंड्स ब्लॉकेजेस सरफेस हो रहे हैं और आप लोगों का बहुत ही ज़्यादा आप कोशिश कर रहे हो खुद को बैलेंस करने की, पर बैलेंस नहीं हो पा रहे हो। ये कलेक्टिव डिवाइन फेमिनाइन और डिवाइन मैस्कुलाइन की एनर्जी है, ठीक है। तो यहाँ पर जो डिवाइन फेमिनाइन बहुत ही ज़्यादा लो वाइब्रेशन में है, बहुत ही ज़्यादा नेगेटिविटी को फील कर रही हैं या अपने आसपास बहुत ही ज़्यादा नेगेटिविटी को देख रही हैं, तो आपके काउंटर पार्ट भी बहुत ही ज़्यादा लो वाइब्रेशन में है, नेगेटिविटी में है और चाह कर भी कुछ अच्छा नहीं कर पा रहे हैं। उनकी लाइफ भी बहुत ही ज़्यादा इम्बैलेंस है, बहुत ही ज़्यादा इम्बैलेंस नज़र आ रहा है आपके काउंटर पार्ट की लाइफ में, ठीक है। और आपका हार्ट चक्रा है बहुत ही ज़्यादा स्पिन हो रहा है, बहुत ही ज़्यादा हैवीनेस फील हो रही है आपको हार्ट चक्रा में, बहुत ही ज़्यादा आपको लेफ़्ट बॉडी में आपको बहुत ज़्यादा हैवीनेस फील हो रही है, आपको शोल्डर में हैवीनेस फील हो रही है, आपको नेक में बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है और शोल्डर में बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है और हार्ट चक्रा, थ्रॉट चक्रा में बहुत ही ज़्यादा आपको प्रॉब्लम हो रही है। तो ये सिक्स सिक्स पोर्टल का इफ़ेक्ट है जिसकी वजह से डिवाइन फेमिनाइन भी बहुत ही ज़्यादा इम्बैलेंस हो रही हैं, ठीक है। तो डिवाइन मैस्कुलाइन इस टाइम मिरर भी कर रहे हैं और कर्मा सरफेस हो रहे हैं, उनके भी कार्मिक रिलेशनशिप जो भी थे उनके वो इस टाइम सैटर्न रेट्रोग्रेड में आ, उनकी लाइफ में आ रहे हैं और जिसकी वजह से डिवाइन फेमिनाइन, डिवाइन मैस्कुलाइन किसी गलत आ, केस में या कुछ गलत चीज़ों में फंस सकते हैं। बट यहाँ पे आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, ये डिवाइन ही करा रहे हैं उनके अच्छे के लिए, ठीक है। तो जो बच्चा, जो जिस बच्चे की फांसी दी जा रही थी वो चाइल्डहुड का इशू है, ठीक है। आपकी डिवाइन मैस्कुलाइन का कोई चाइल्डहुड इशू सरफेस हो रहा है, कुछ ऐसा हुआ हो उनके बचपन में जो अब ट्रॉमा के रूप में उनको परेशान कर रहा है। और एक जो डिवाइन मैस्कुलाइन को जो हथकड़ी लग रही थी वो डिवाइन मैस्कुलाइन बिल्कुल एडल्ट हैं, बिल्कुल मैच्योर हैं, तो उनको भी हथकड़ी लगाई जा रही थी और उनको ले जाया जा रहा था। तो ये सारे साइन जो हैं कर्मा को ही रिप्रेजेंट कर रहे हैं और डिवाइन मैस्कुलाइन इस टाइम अपने कर्मा को फेस कर रहे हैं। और बहुत सी डिवाइन फेमिनाइन इस टाइम, ठीक है, जिनके काउंटर पार्ट अपने डिवाइन फेमिनाइन को मिरर कर रहे हैं, तो ऐसी डिवाइन फेमिनाइन हैं वो जो बहुत ही ज़्यादा वर्कहोलिक हो रही हैं, बहुत ही ज़्यादा अपनी लाइफ में बिजी हो रही हैं, बहुत ही ज़्यादा अपने हर एक एरिया को बैलेंस कर रही हैं। तो ऐसी डिवाइन फेमिनाइन के डिवाइन मैस्कुलाइन भी बहुत ही ज़्यादा वर्कहोलिक हो रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा खुद पर फोकस कर रहे हैं, खुद पर ध्यान दे रहे हैं। तो इस तरीके की भी चैनलिंग मुझे हुई थी, ठीक है। और जो मिररिंग की वीडियो है वो मैंने आगे डाल रखी है, आप लोग देखिएगा, ठीक है। तो आज की थी ये वीडियो, नेक्स्ट वीडियो में मैं फिर मिलूंगी, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।